वेलकम टू मल्टी लेर्निंग यूट्यूब चेनल दोस्तो आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज फोटोसोप का इस एपिसोड में सिखेंगे पाथ सिलेक्शन टूल डिरेक्ट सिलेक्शन टूल यहाँ सेप टूल है सेप टूल में आपका रेक्टेंगल टूल, राउंड रेक्टेंगुलर टूल, इलिप्स टूल, पॉलिगन टूल, लाइन टूल, कस्टम सेप टूल के बारे में सिखेंगे इसके बाद आता है hand tool इसके बाद zoom tool इसके बाद यह जो 3 point है यह आपका custom tool है आप tool को किस तरह से arrange करेंगे इसके बारे में सिखेंगे इसके नीचे आता है आपका default foreground और background यहाँ देखिए default foreground में black color है और background में white color है यह आपका customize कर सकते है background और foreground color उसका नीचे जो है quick mask mode या standard mask mode इसके बारे में सिखेंगे इसके नीचे में जो सबसे tool का सबसे नीचे देया गया है यह आपका screen size फूल करेंगे या standard करेंगे इसके बारे में तो धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं तो please viewers इस वीडियो को skip ना कीजिए और इस वीडियो को subscribe, like, comment, share जरूर करें आईए आगे बढ़ते हैं यहां देखिए दो tool है दोनों में अलग-अलग arrow का sign दिया गया है path selection tool में black और direct selection tool में white arrow का निसान है इसका use करने के लिए pen tool को use करने से यह समझ में आएगा तो एक काम करते है pen tool ले ले लेते हैं इस untitled image पर mouse का left click करके drag करना है करने स वाइसरे दो हैंडल आ जाएगा उसके बाद किसी दूसरे जगह पर click करके left click करके drag करने से अपका इस तरह से path होगा यहां जो आपका center में जो आपका blue color जो दीख रहा है यहां alter key प्रेस करने से एक हैंडल आपका delete हो जाता है गायब हो जाता है इसके बाद आप किसी दूसर में इसे प्रेस्च करने ऐगा हो जाएगा उसके बाद फिस दुसरे किसी यगह में ड्रेक करके आप इस तरह से एक हैंड़ को अगर लंबा करते हैं तो इस तरह से बने का कि वाल्टर की प्रेस करते हैं सेंटनररं जया है यहां सबर में चाहिए और एक प्र sprayed करें यहां देखिए माउस का पॉइंटर में एक सरकल का चिन्न है यह आपको क्लोज करने के लिए बोल रहा है यहां से हटाएंगे तो आपका यह सरकल वाला साइन हट जाएगा यहां क्लिक करते हैं क्लिक करने के बाद देखिए आपका इस तरह से आपका एक बात बना है अब यह अब पाथ selection tools का काम है यहां यहां देखिए पाथ selection tool को select करते है करने से क्या होता यह जो path है इस path को हम movement दे सकते हैं तो इस path selection tool का इही काम है इसके बाद देखिए direct selection tool यहां जहां आपका point है वहां click करेंगे तो यहां handle आ जायगा यह हैं है यहां है इसके बाद आप इस हैंडल से आप इसका जो कर्व है आप छोटा बड़ा कर सकते हैं इसके बाद सेफ टूल एक काम करते हैं इस पात सिलर्शन टूल को पहले यहां से डिलीट कर लेते हैं इसके बाद यह जो सेप टूल है पहला वाला आपका रेक्टांगुलर टूल है यहां क्लिक करने के बाद अगर एक माउस का लेट क्लिक प्रेस करके अगर ड्रैग करते हैं तो यह ब्लैक रंग का एक बॉक्स बन जाएगा रेक्टांगुलर बॉक्स अगर आप इस बॉक्स का इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहां उपर देखिए फिल में आप कलर चेंज कर सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है अब अब नया कुछ अगर लेते हैं इसका भी ग्रीन आएगा इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहां देखिए कि इस जगा कि कलर चेंज कर सकते हैं फील के पास में स्ट्रोक दिया गया है। अगर आप इसका स्ट्रोक देना चाते हैं ज़ू घुलった वाला जो बोक्स बना है am 이 इस तरह से आपका black में आया है इसका स्ट्रोक ृ अगर स्ट्रोक और कलर दीना चALKते हैं तो इस तरह से स्ट्रोक का कलर और सकते हैं, मंचहा अगर color से stroke करना चाते हैं, तो इसका देखी corner में, right upper corner में color दिया गया है, यहां से आप color पीक करके stroke का color आप change कर सकते हैं, यह देखे यह color में stroke आ गया है, उसी तरह से rectangular का जो rectangle जो corner अगर round chip में लाना है तो round rectangular tool का use कर सकते हैं यह देखिए इसका corner आपका round में आपको मिल जाएगा इसके बाद देखिए इसी तरह से ellipse tool है यहां से आप ellipse यानी circular या oval shape में आप कर सकते हैं इसको अगर shift press करके अगर करते हैं तो uniform circle बन जाएगा उसी तरह से rectangle को अगर shift press करके अगर एक box बनाते हैं तो square shape में यह आएगा अच्छा अब polygon tool इन सब को delete कर लेते हैं पहले यहां देखिए layer में आपका background layer सबसे नीचे में इसका उपर चारगो layer है यहां अगर click करते हैं ellipse में click करनी के बाद rectangular जो सबसे first layer है यहां अगर shift press करके click करते हैं तो यह सभी आपका selection हो जाएगा इसके बाद आप right click करके delete layer कर सकते हैं तो यहां देखिए आपका delete layer yes या no हो रहा है तो आप यहां yes कर देते हैं अब एक काम करते हैं polygon tool का use देखिए यहां देखिए उपर में आपका side 3 यह आपको corner दर्शा रहा है sides लिखा है लेकिन यह आपका three जो दिया है यह तीन corner आएगा आपका जहां आपका इस तरह से आपका shape बनेगा अगर यहां four करते हैं तो आपका इस तरह से होगा 5 करेंगे तो आपका इस तरह सबाइब इसी तरह 6 में देखिए इस तरह से 6 corner आएगा इसी तरह से अगर corner 20 अगर करते हैं तो आपका इस तरह से आएगा इस तरह से आपका shape बनेगा यहां देखिए आपका stroke i2 जो है श्रोक मेंगर क्लिक करते हैं आगर को इस तरह से ऐहाँ का पर टोग से नजर नहीं आ रहा है कारण यहां 0 पिक्सल में है इसे अगर बढ़हते हैं तब आपको नजर आएगा यहां इंटर मार देते हैं तो यह देखिए आपका स्ट्रोक्स आ गया है इसके बाद आता है आपका लाइन टूल यह काम करते हैं यह फोर ग्राउंड का जो कलर है इसे चेंज कर देते हैं बुलू कलर में लेते हैं अब देखिए यह line जब click करके drag करते हैं तो यह आपका इस तरह से line बन जाता है इस line tool का काम इस तरह से होता है line tool के बाद आपका आता है custom shape tool इस custom shape tool का help से आप different type का shapes यूज़ कर सकते हैं यहां देखिए यह जो shapes आपका property बार में जो है यहां drop down menu में क्लिक करने के बाद यह leaf trees है आप तरह तरह का trees आप shape ले सकते हैं माल लेजिए यह वाल लेते हैं इसके बाद color कुछ different देखिए ग्रीन और इस तरह से अगर करेंगे तो यह इस तरह का आपका shape आजाएगा next shape अगर लेते हैं इस तरह का तो यह इस तरह से होगा इसी तरह से अगर wild animal का लेते हैं तो यह देखिए इस तरह से आपका shape बन रहा है बोट्स का अगर लेते हैं तो यह क्लिक करते हैं तो यह देखिए इस तरह का बोट बन रहा है इस तरह से आप shape tool का use कर सकते हैं इसके बाद एक काम कर लेते हैं कंट्रोल जेट से back हो जाते हैं अंडू कर लेते हैं इसके बाद hand tool का काम है अगर hand tool अगर क्लिक कर दें तो आप इस whole image को move कर सकते हैं इस tool से आप इस image को घुमा सकते हैं यहां compass दिया गया है बीच में इस तरह से आप इस whole image को घुमा सकते हैं इसके बाद है जूम तूल यह आपका जूम तूल है देखिए यह किस तरह से जूम हो रहा है जूम करने के लिए mouse का left click करने से आपका जूम हो जाएगा और जूम आउट अगर करेंगे अल्टर की प्रेस करके mouse का left click अगर प्रेस करते हैं क्लिक करते हैं तो यह आपका जूम आउट होगा इसके बाद देखिए यहां three point है यह three point पर right click करने के बाद देखिए यहां edit toolbar दिया हो है यहां click करने के बाद यह आपका इस तरह साहगा अगर माल लिजे आपका toolbar में एरेजमेंट कुछ अलग तरह का चाहिए अगर माल लीजे यहां देखिए move tool को नीचे अगर लेके आते हैं देखिए move tool नीचे आगया है rectangular marky tool को अगर नीचे आते हैं तो double click करके से ला सकते हैं इसके बाद अगर done कर देगे तो आपका move tool का जो जो पहले से arrange होआ है वो एरेंजमेंट चेंज हो जाएगा डन अगर करते हैं तो देखिए यहां मूब टूल आपका नीचे आ गया है और रेक्टेंगुलर टूल जो उपर में था वो आपका नीचे आ गया है तो इसे पहले जैसे ही कर देते हैं तो यहां आपका थ्री पॉइंट में राइट क्लिक करके एडिट टूल बार क्लिक करने से आपका यह वाला जो एक विंडो आया है यहां पहले जैसे था उएसे ही कर देते हैं डबल क्लिक करके इसे उपर ड्रेग कर लिजे रेक्टेंगुलर मर्की टूल उपर में था डबल क्लिक करके इसे उपर ड्रेग कर लिजे इसके बाद डन कर दिजे यह देखिए आपका move tool उपर आ गया है और यहां जो रेक्टेंगुलर मरकी tool है जो उपर आ गया है इसका पहले यह elliptical mark tool था इसके बाद आपका यह background और foreground जो उपर में black color में है यह आपका foreground है इसका नीचे जो है ये background color है तो अगर जो foreground में है यहां ब्रस है यहां background layer में click करना पड़ेगा यह brush tool आपका लिया गया है यहां अगर brush लेकर अगर हम यहां brush करते हैं तो यह foreground में जो color है ओही वाला color आपका यहां brush होगा तो उपर में जो यहां दिया गया है यह देखी उपर में छोटा सा दो है color एक उपर में जो है ब्लैक है यह आपका फोर्ग्राउंड अर गेक्क्राउंड चैंज़ करना चाते हैं यह बैक्क्राउंड कलर चैंज करना चाहते हैं तो यह देखिए यहां double click करते हैं तो यह आपका एक window आ जाता है यहां से आप color pick करके वकी करने से यह देखिए आपका foreground में red color आ गया है यह जो brush दिया गया है यहां brush करते हैं तो यह अब red color में brush होगा background color background color भी इसी तरह से यहां blue color ले लेते हैं बुलू कलर लेने के बाद मान लेजिए यहां अगर डिलीट करते हैं कुछ भी इस सेलेक्शन को अगर डिलीट करते हैं इस सेलेक्शन जो किया गया है इसे डिलीट करने से आपका बैक्ग्राउंड कलर का यहां आपका जो विंडो आया है यहां आपको पूछेगा जो आप बैक्राउंड कलर में आप डिलीट करने के बाद बैक्राउंड कलर होगा तो आप यहां ओके कर दीजे तो यहां देखिए बुलू कलर में आ गया है डिलीट करने के बाद दुबारा डिलीट करते हैं अगर आप मालने यह फोर्ग्राउड कलर आप रहना चाहते हैं तो यह फोर्ग्राउड कलर में रेड़ में आ जायेगा control डी से यह सिलेक्षन आपका रिमूव हो जाता है जो सिलेक्षन था जो यह टूल है इस टूल को क्लिक करने के बाद यहां लेयर में देखिए आपका बैगरांड का जो यहां लेयर है यह आपका ब्लू कलर में आ रहा है इस कलर को आप चेंज भी कर सकते हैं यहां अगर डबल क्लिक करेंगे तो यह देखिए कलर को यह काम करते हैं रेडिस में ल यहां बेक्ग्राउंड में आपका light, dark, redis में आया है यानि यह masking mode में है इसका काम देख लेता है यह काम करते हैं एक image लेता है इस image में अगर कुछ creative design करना है तो यह brush को click करते है ब्रस क्लिक करने के बाद यह brush का style जो है यह कुछ different लेते हैं इस ब्रस को लाते हैं इसका spacing Improve का जो spacing में spacing को बढ़ा कर दिये हैं इसके बाद देखते हैं masking mode का shortcut की Q है Q प्रेस करने पर भी ये देखिए masking mode में ये आ गया है Q दुबारा प्रेस करते हैं तो ये standard mode में आ जाता है standard mode याने कोई mask नहीं है यह अगर स्टेंड़ मोन में अगर कटलर करते हैं तो ब्रस करते हैं तो है आपका जी तरह का परस्ट होगा लेकिन इसमें को या और टार देखने को नहीं मिलेगा है है हम आ Begin से व्यूश्मीäft करते हैं से मासकिंग मोन में यहां क्लिक करके भी आप मासकिंग मोड कर सकते हैं या फिर क्यूंक प्रेव कर के भी मास्किंग मोड में अपक поэтому कर तो यहां एक काम करते हैं ब्रज कुल लिये हैं यहां इस तरह से कि तो हम इसके बाद का इसी पुल पर दोबरा क्लिक करते हैं क्लिक करने के निन्वार्ट को से इंवर्ट करने के लिए hon का जाता है इसे मने क्लिक करने के लिए एक काम करते हैं इसलेक्ट वाला जो है यहां option है मेनू बार में यहां से भी कर सकते हैं यहां देखिए shift प्लस control प्लस आई यहां देखिए यहां control प्लस C करने के बाद इसे नए page में अगर paste करते हैं इस तरह से आपका image आ जागा इस image को rotate कर लेते हैं रोटेट करने के लिए यह हैंड टूल का यह नीचे वाला जो टूल है इस टूल को यूज़ को देखिए इस तरह से आप creative image बना सकते हैं masking masking क्वीक मास्क मोड का ही काम है इसके बाद देखिए क्वीक मास्क मोड की नीचे यहां एक option दिया गया है यहां standard screen mode full screen mode with menu bar है और full screen mode अगर standard screen mode में अगर क्लिक करते हैं तो आपका इस तरह का आपका interface रहेगा और full screen mode with menu bar करते हैं तो आपका इस तरह से रहेगा अगर full screen mode में करना चाहते हैं तो यहां full screen क्लिक कीजिएगा या फिर cancel कर दिने से आपको full screen नहीं करना पड़ेगा तो यहां full screen करके देखते हैं यह आपका फूल स्क्रीन आया है, इसे एस्केप करते हैं, करने से दुबारा आपका नौरमें मोड में आ जाएगा, स्टेंडर्ड स्क्रीन मोड में, फोटोसोप का जो यह टूल है, इसके बारे में फूरा टोटल बताया गया है, और इसके नेक्स्ट एपिसोड में आप करते हैं, तो इसके लिए आगे बढ़ेंगे, थैंक्स पर वाचिंग दे वीडियो, प्लीज लाइक, कमेंट, सेर और सब्सक्राइब आवर चैनल